जाइ श्री सिताव यह सवाल मैंसे बारबार किया जाता है कि ससर चार्ट होते हैं जो होते हैं इसमें 12 क्यों घर खॉली होते हैं टो जो घर खाली होते हैं उनका क्याय क्या वो घर खाली जिसे किसी के कुंदली में पंचम भाव खाली है पाफ्वा भाव संतान का भाव होता है तो खाली है कि शादी नहीं होगा इत्यादी देखो ऐसा नहीं है कि कोई भाव खाली है तो उस भाव से रिलेटेड जो भी चीज़ें वो उस इंसान के साथ नहीं होगी, ऐसा नहीं है आप थोड़ा सा सूचिए कि 9 ग्रह हैं और 12 भाव हैं, एक कुड़ली में 12 भाव होते हैं और 9 ग्रह होते हैं तो बारह भाव में हर एक भाव में भी एक ग्रह पोईदी आप रखते हो, तो भी नौ भाव में ही सारे नौ ग्रह आएंगे, बागी के दसवा, ग्यारवा और बारवा ये भाव जो है वो छूट जाएगा, तो जब ये भाव छूट जाएगा, तो obviously कोई ने कोई भाव तो ख खाली में भगवान ने इस दर्थी पर जन्म लिया था, तो कुछ भाव उनकी भी कुनली में खाली हैं, तो सवाल ही आता है, कि जो खाली हांसेज हैं, उनका कैसे फन निकालते हैं, क्योंकि जैसे मान के चलें, कि पंचम स्थान पर शनी महाराज हूए है, आप पंचम स्था तो यह चलो बोल दिया, विए कि शनी महाराख बैठे होगा है, लेकिन आप पंचन इस्थान पर कोई ग्रह नहीं है, तो आप कैसे पता चलेगा कि डिले होगी, नहीं होगी, समय पर होगी, देखो इसके लिए क्या होता है, कि पंचन इस्थान पर कोई नहीं कोई राशी विषब राशी, मितुन राशी, तिसरी राशी, चौती राशी, कर्ग राशी, पाची, सिह राशी, छटी राशी, कन्या राशी, सात्वी, तुला राशी, आठवी, विष्षिक राशी, नभी, धनु राशी, दस्वी, मकर राशी, ग्यारवी, कुम्ब राशी और बारवी मीन राशी होती है तो इन राशीओं के सब स्वामी होते हैं तो वो जो स्वामी है जैसे मेश राशी के और वरिशिक राशी के स्वामी कौन हो गए मंगल महाराज हो गए वर्शव राशी और तुला राशी के स्वामी कौन हो गए शुक्र महाराज हो गए बितुन राशी और कन्या राशी के स्वामी कौन है बुद्ध महाराज है करकर राशी के स्वामी कौन है चंद्र महाराज है सिह राशी के स्वामी कौन है सूर्य महाराज है तो यह जो राशियों के स्वामी होते हैं इन राशियों के स्वामी को देखा जाता है कि वो कहां बैठे हैं जैसे एक एक जामपल के दौर पर जैसे मैं अभी संतान डीले का एक जामपल दिया कि शनी महाराज पंचव इस्थान पर बैठे तो कहने के संतान को डीले कर सकते हैं या आपने देख लिया लेकिन उस भाव में कोई ग्राय नहीं बैठे हुए हैं तो फ पूसकता है मंगल सुर्य महाराज के साथ में बैठे हूँ तो शनी का वैसे ही प्रभा होगा जिसे वो पंचम इस्थान पर बैठे हुए होती क्योंकि पंचम भाव के स्वामी के साथ शनी महाराज बैढ गए हैं तो वो संतान को डीले करेंगे या फिर मंगल के साथ सूर्य सूर्य जो होते ला वो रिष्टों को तोड़ने का काम करते तो संतान के पक्षम बैठे तो संतान ना हो या अबोर्शन हो ऐसी स्थितियों को पैदा करते और कहीं पार संतान से दूरी भी दे देते हैं तो हो सकता है मैं भी कि पंचम भाव के स्वामी जैसे मंगल है तो के नक्षत्र को भी देखा जाता है लेकिन मोटा मोटा यह मैंना आपको यहां पर समझा है किस प्रकार से देखने का एक तरीका होता है हो सकता है मंगल महराज पंजम भाव के स्वामी है लेकिन वह अखेले बैटें के साथ कोई ग्रह नहीं बठा तो कोई ग्रह उनको देख र मेरे पास मुखी कंसल्टेशन एक आजए की बात है सुभा की बात है करीब करीब 23 साल का लड़का है और अभी तो पढ़ा ही कर रहा है और उसके सेवन था उसमें कोई प्लैनेट नहीं है और उसको यह डर से लग रहा है कि मेरी शादी नहीं होगी तो उसने इसलिए मुझे कॉल किया कि साल शादी होगी कि नहीं होगी कभ कैसी होगी वाइफ इसलिए उसने मुझे कॉल किया धर कूछा है जाए